बॉलीवुड की एक्ट्रेस Juhi Chawla ने Delhi High Court में एप्लीकेशन लगाई कि 5G का ट्रायल रोक दिया जाए, क्योंकि इससे पर्यावरण को नुकसान है, जीव जंतु, पेड़ पौधे, पशु पक्षी, मनुष्यों पर इसका दुष्प्रभाव होगा और इसको रोका जाए। इस पिटीशन में बाकायदा हाई कोर्ट में सुनवाई हुई और हाई कोर्ट ने ये माना कि Juhi Chawla ने ये जो एप्लीकेशन लगाई थी ये केवल और केवल अपने प्रचार के लिए लगाई थी। रेडिएशन जैसी ऐसी कोई चीज़ होती नहीं है जो मनुष्यों को या प्रकृति को नुकसान पहुंचाए। और अब सवाल ये उठ रहा है कि जिस Juhi Chawla को 4G network से प्रॉब्लम नहीं, 2G 3G network आके चला गया, अब वो 4G use कर रही है अपने मोबाइल में और जिससे उसे जुकाम भी नहीं हुआ, अब उसको 5G से प्रॉब्लम क्या है? सवाल असली ये है। दूसरी बात, अभी तक हमने प्ले कार्ड लिए हुए जो वामपंथी देखे थे, मोमबत्ती गिरोह जो देखा था, अब उसमें एक नाम और ऐड हो गया, वो है Juhi Chawla. तो आखिरकार Juhi Chawla को ऐसी क्या खुजली लगी कि वो अचानक से जगी और दिल्ली की हाई कोर्ट पहुंच गई। तो हाई कोर्ट का जो टिप्पणी है, उस टिप्पणी के साथ 20 लाख का जुर्माना लगाया है और हाई कोर्ट ने यह कहा कि हमने ये समझा है कि Juhi Chawla का ये खाली प्रचार करने का स्टंट था, इसको ना तो पर्यावरण से कोई लेना देना था और ना पर्यावरण की कोई बात इसमें है, क्योंकि 5G का जो ट्रायल है वो अकेले भारत में नहीं हो रहा है, दुनिया के सभी देश में अपग्रेड होना ही है। पहले हम कभी 2G use करते थे, फिर 3G आया, फिर 4G आया, और लोग अभी कह रहे हैं जी 4G की स्पीड कम है, तो लोग वाईफाई लगवाते हैं, उसकी कितनी स्पीड होती है और हम सबके ज़्यादातर घरों में वो है, ऑफिसों में वो है, तो हमको स्पीड हाई चाहिए तो 5G आ रहा है, टेक्नोलॉजी अपग्रेड हो रही है। ये Juhi Chawla पहले कभी लैंडलाइन का इस्तेमाल करती होंगी, ट्रिन ट्रिन घंटी बजी फोन आया, अभी मोबाइल जेब में है, तो अपग्रेड कर रहे हैं। Juhi Chawla जी वहीं अटकी रहती उसी लैंडलाइन पे, बंबई के MTNL के जरिए, तो क्यों अपग्रेड कर दिया? टेक्नोलॉजी है, समय के अनुसार चेंज होती है, लेकिन हमारे देश में जब भी कभी स्वदेशी टेक्नोलॉजी कोई आगे बढ़ने का काम करेगी, हमारा कोई स्वदेशी उद्योगपति कभी कोई देश हित में काम करेगा, हमारे देश का कोई उद्योगपति यदि कोई ऐसा इन्वेंशन कोई करेगा जिससे देश का फायदा होता हो, तो ये जो एक्टिविस्ट हैं, ये जो चीन के एजेंट भारत में बैठे हैं, वो इनको एक्टिव करता है चीन, और वो कहता है कि भाई मेरा घाटा हो रहा है, ये भारत के उद्योगपति ये इन्वेंशन कर रहे हैं, अब इनको रोकने के लिए तुमको जो मैं पैसे दे रहा हूं इस पे कुछ करो। तो इनको कभी कोर्ट में भेजा जाता है, कभी प्ले कार्ड लेके कहीं खड़े हो जाएंगे, कभी ट्वीट करेंगे। तो ये चीनी एजेंट जो हैं, ये इनको अचानक से अपने आप खुजली नहीं होती, ये चीन के द्वारा होता है। चीन जैसे ही इशारा करेगा ये एक्टिव हो जाते हैं, और इसीलिए इनको शायद एक्टिविस्ट कहा जाता है। मैं सोचता था एक्टिविस्ट, अब एक्टिव कर रहते हो जो लोग, लेकिन ये क्या एक्टिविटी है इनकी कि ये भारत विरोधी गतिविधि में ही एक्टिव होते हैं। ये कैसे एक्टिविस्ट हैं कि भारत में नई संसद बन रही है, पुरानी संसद में बैठने की जगह कम पड़ गई, सुरक्षा की दृष्टि से ठीक नहीं है, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, बाकी कार्यालय अलग-अलग हैं जो किराए पे चल रहे थे। देश की सरकार ने सोचा कि अंग्रेजों की बनाई हुई संसद, वो उसके बजाय हम अपनी स्वदेशी संसद बनाएं। जो इसका विरोध कर रहे हैं वो केवल इसलिए कि Congress के बहुत सारे निकटतम लोग जो हैं वो प्राइवेट बिल्डिंगों में जो मंत्रालय चल रहे हैं उसका किराया हजारों करोड़ में हमारा खर्च हो रहा था। देश की सरकार ने सोचा कि ये किराया बचना चाहिए, लोगों को प्रॉब्लम हुई और इसलिए क्या किया उन्होंने, कोर्ट में जाएंगे, एक्टिविस्ट खड़े हो जाएंगे और फिर ये सारा जो इनका तंत्र है, ये मोमबत्ती गिरोह, ये वामपंथी दल, ये सब Congress से मिलकर के कहीं ना कहीं चीन के इशारे पर ये एक्टिव हो जाते हैं। और ये एक्टिविस्ट जब मौन हो जाते हैं, कहीं देश के जब कहीं नुकसान की बात हो रही हो, हमारे देश में साजिश चल रही है, हमारे देश में वायरस आया हुआ है, ये चीन ने फैलाया है, इनमें से कोई एक्टिविस्ट चीन के विरुद्ध कहीं भी तख्ती लेकर खड़ा दिखाई नहीं देगा। चीन के विरुद्ध एक शब्द नहीं बोलेगा कि चीन हमारे लद्दाख एरिया में क्यों हमारे एरिया में बॉर्डर पर डिस्टरबेंस कर रहा है। ये एक्टिविस्ट कभी भी देश के हित में कभी भी कोई काम नहीं करते, लेकिन देश की तरक्की जहां भी होगी वो कहीं भी खड़े होंगे तो ये एक्टिविस्ट आ जाएंगे। जैसे हमने Maharashtra में देखा आरे कॉलोनी का, वहां मेट्रो का प्रोजेक्ट था, वहां खड़े हो गए, पेड़ नहीं कटने देंगे, पर्यावरण से बहुत नुकसान है, जबकि उसके बदले पेड़ लगा दिए गए कोर्ट के कहने पर। तो इसी तरह ये Juhi Chawla आई है, रेडिएशन फैल रहा है, रेडिएशन फैलेगा, इनको पता कुछ है नहीं। अब आपको बताऊं, मैंने पहले भी बताया था कि ये जो रेडिएशन है ये दो तरह का होता है। एक रेडियस होता है नॉन आयोनाइजिंग रेडिएशन और दूसरा होता है आयोनाइजिंग रेडिएशन। जो आयोनाइजिंग रेडिएशन है वो x ray, gamma ray, beta ray इस तरह की होती हैं और इसलिए एक्सरे से दूर रहने को कहा जाता है, वो हार्मफुल है। बीटा रेज भी इसी तरह हार्मफुल है। लेकिन जो नॉन आयोनाइजिंग रेडिएशन है उससे शरीर को, प्रकृति को कोई हानि नहीं होती। और ये नॉन आयोनाइजिंग जो रेडिएशन है ये मोबाइल फोन से, टेलीविजन से, लैपटॉप से, इन इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों से निकलता है। तो Juhi Chawla को रेडिएशन के बारे में नॉलेज नहीं है, फिर भी वो कोर्ट में आई, तो ये आश्चर्य होता है। लेकिन ये इन एक्टिविस्ट की आदत है कि देश की तरक्की में जब भी कोई सरकार कोई कदम उठाएगी ये वहां खड़े हो जाएंगे, ये दीवार बन जाएंगे। और एक और बात, इन एक्टिविस्ट की एक और खासियत है कि ये देश के विरुद्ध में वहां खड़े होंगे जहां चीन का कोई नुकसान हो रहा हो। मान लिया कोई भी प्रोजेक्ट ऐसा हो जहां चीन एंट्री मारना चाहता हो तो तो ये खड़े होंगे, कि भाई चीन का नुकसान हो रहा। अब इसी प्रोजेक्ट को अगर आप लेंगे 5G में तो Juhi Chawla को प्रॉब्लम इससे नहीं है कि इसमें 5G में कोई रेडिएशन निकलेगी, हो सकता है उनको किसी ने बहका दिया हो, लेकिन ऐसा नहीं है, ये सोची समझी रणनीति है। क्योंकि ये 5G का विरोध केवल इसलिए हो रहा है कि 5G network में जो यहां स्पेक्ट्रम खरीदने की बात की है वो जियो नेटवर्क ने की है, mukesh ambani ने की है। mukesh ambani 5G network अपना डेवलप कर रहा है, उसी का ट्रायल कोर्ट के आदेश के बाद यहां शुरू हुआ है और इसी से इनको दिक्कत है। अगर इस mukesh ambani की जगह चाइना की कोई कंपनी इस 5G network को ट्रायल कर रही होती तब इनमें से कोई नहीं आता। और अभी भी आप देख लो, भारत के अंदर बहुत सारे इक्विपमेंट, बहुत सारी इंडस्ट्री चाइना से बेस्ड हैं, उनसे इनको प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जैसे ही कोई भारत का उद्योगपति भारत के उद्योग धंधे में आएगा, ये प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे। उदाहरण के लिए अभी देख लीजिए, कोरोना वायरस काल में हमारे भारत की दो कंपनियों ने वैक्सीन डेवलप की। जब डेवलप हो रही थी ना, ये सारे लोग सवाल उठा रहे थे, चाहे वो Congress हो, विपक्षी दल हो, ये एक्टिविस्ट हो, लो जी मोदी जी ने पैसे बर्बाद कर दिए, इनको पैसा दे दिया, मोदी सरकार ने खजाने से पैसा दे दिया, ये वैक्सीन पे क्या भरोसा है, अभी जब ट्रायल नहीं हुआ तो क्यों लगाई जा रही है, और पहले मोदी जी लगवाएं, हम तो तब लगवाएंगे। आज भी भारत के कई गांवों में और आज भी कई पार्टियों में जिसमें समाजवादी के सांसद शामिल है, मतलब एक सांसद समझ लीजिए इतना चुनावा प्रतिनिधि होता है, उसको इतने लोग फॉलो करते हैं, और वो क्या कह रहे हैं टीवी में आके, वो कह रहे हैं कि ये तो आसमानी आफत है, ये बीमारी जो आई है कोरोना की, ये कोई बीमारी नहीं है, बीमारी की तो दवाई होती है, इसकी दवाई इसलिए नहीं है क्योंकि मोदी जी ने हमारी शरीयत के साथ खिलवाड़ किया है। मतलब कैसी सोच है लोगों की कि ये भारत के वैक्सीन को लगाने को मना कर रहे हैं, मत वैक्सीन लगवाइए। सरकार अभियान चला रही है कि इस बीमारी से बचने का एक तरीका है वैक्सीन, सब लोगों को वैक्सीन लग जाएगी, उसके बाद ही ये वायरस थमेगा, किसी एक को रहेगा तो वो सौ को इन्फेक्टेड कर सकता है। ये लोग दुष्प्रचार करने में लगे हुए हैं, तो इनकी मंशा समझिए कि ये चाहते हैं कि लोग बीमार रहें, हमारा भारत कोरोना से इतनी जल्दी ना उभरे। ये एक्टिविस्ट Juhi Chawla अच्छा होती कि प्ले कार्ड लेकर खड़ी होती और समाजवादी पार्टी के उन विधायकों के, सांसदों के खिलाफ बोलती और कहती कि आप कोरोना वायरस पर झूठ मत बोलिए। लेकिन इनमें से कोई भी बॉलीवुड का एक्टर, कोई भी एक्टिविस्ट ऐसे बेहुदा दुष्प्रचार करने वालों के खिलाफ नहीं बोलेंगे, क्योंकि इससे तो देश का फायदा है। देश की वैक्सीन को बदनाम करने के लिए तो कुछ ना कुछ बकवास करेंगे, लेकिन उसके पक्ष में नहीं बोलेंगे। और क्या करेंगे, उदाहरण प्रस्तुत करेंगे, विदेश की वैक्सीन लगवाओ, वो अमेरिका वाली बढ़िया है, वो रूस वाली अच्छी है, लेकिन हमारी भारत की खराब है। ये जो मानसिकता है ये मानसिकता ऐसे एक्टिविस्ट की है और ऐसे बॉलीवुड के एक्टरों की है जो अपने को भारत होने में शर्मिंदा बोलते हैं और विदेश में जाना, विदेश में खाना, विदेश में घूमना इनको अच्छा लगता है। ऐसे लोगों को हाई कोर्ट ने ये पेनल्टी लगाकर बहुत अच्छा उदाहरण दिया है। कम से कम आगे से इस तरह का कोई फर्जीवाड़ा करने की हिम्मत नहीं करेगा, कम से कम देश के विकास में कोई रोड़ा बनने की कोशिश नहीं करेगा। और इसी तरह मैं कहता हूं, अम, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट को भी ये संज्ञान लेना चाहिए कि जो केंद्र सरकार का सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट है, इसको लेकर भी भ्रम फैलाया जा रहा है। लोगों में भ्रम 5G को लेकर फैलाया गया कि 5G के कारण कोरोना बीमारी फैल रही है। तो जब कोरोना के काल में कोरोना नाम पर कोई भी भ्रम फैलाने वाले को एपिडेमिक एक्ट में बंद कर दिया जाएगा जेल में, तो ऐसे में सरकार संज्ञान ले कि कोई अगर इस 5G network को लेकर कोरोना से जोड़ता है, कोई कह रहा है कि कोरोना इसी बीमारी इसी वजह से फैल रहा है कि 5G का ट्रायल हुआ, सोशल मीडिया पर इस तरह की वीडियो जो भी डाले, कोई भी इस तरह का ट्वीट करे, उसके खिलाफ भी इस महामारी एक्ट में कार्रवाई होनी चाहिए, ताकि लोगों को यह पता चले कि अगर आप देश के विरुद्ध कोई षड्यंत्र करोगे या षड्यंत्र करने वालों के साथ शामिल हो जाओगे तो आपको इस देश में आसानी से नहीं रहने दिया जाएगा, आपको कड़ी सजा के लिए हमारी न्यायपालिका है। तो ये 20 लाख का जुर्माना Juhi Chawla पे लगा है। अब आगे देखना है कि आगे से कम से कम देश विरोधी एक्टिविटी करने वाले एक्टिविस्ट ये बाज आएंगे और देश के विकास में बाधा नहीं बनेंगे। लगता तो नहीं है, लेकिन देखना है, न्यायपालिका हमारी इस काम में सक्षम है। सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट को भी इसी तरह बदनाम और रोकने की कोशिश की जा रही है, उसमें भी कोर्ट को संज्ञान लेना चाहिए कि बार-बार इस तरह से कोर्ट का कोई टाइम खराब कर रहा है, देश में भ्रम फैलाने की कोशिश कर रहा है, उन लोगों के खिलाफ भी लाखों का जुर्माना कोर्ट लगा दे, ताकि काम की बातें कोर्ट में हो सकें और ये फालतू के नकली एक्टिविस्ट बने हुए लोग इन ये एक्सपोज हो सकें।